पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूँ तो हमारे देश में कई तरह के मुद्दे इस वक्त ज्वलंत हैं, तमाम तरह की राजनीति हो रही है और राजनीति भी इस कदर है कि उसका सीधा सीधा असर वैश्विक स्तर पर ही पड़ रहा है। तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिनकी इस समय बातचीत हो रही है और तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो इस समय इस समय लगातार ज्वलंत होते नजर आ रहे हैं। ज्वलंत मैं इसलिए बोलूँगा क्योंकि जो मुद्दा देशव्यापी हो जाता है, जो मुद्दा जनता के बीच में चला जाता है, जिस मुद्दे पर उपद्रव होता है, जिस मुद्दे पर हिंसा होने लगती है, जिस मुद्दे पर आगजनी होने लगती है, वो मुद्दा निश्चित रूप से यहाँ पर देशव्यापी हो जाता है। और इस मुद्दे की बुनियाद भी आप देखिए, कोई भी मुद्दा होता है उसकी बुनियाद सूचना शुरू होती है और सूचना के बाद वो बुनियाद पहुंचते पहुंचते देशव्यापी हो जाती है। और सोशल मीडिया के माध्यम से, जानकारी के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से और तमाम व्यवस्थाओं के माध्यम से लोग इसकी जानकारी ले लेते हैं और जानकारी के बाद जो स्थिति होती है वो भी देखने वाली होती है। मैं आपको बताऊं कि अभी हाल में जो मुद्दा ज्वलंत है वो मुद्दा भी बहुत अहम है, क्योंकि यहाँ पर मुद्दा है आपकी अग्निपथ योजना। जी हाँ, अग्निपथ योजना कोई नई योजना नहीं है, इसकी जो शुरुआत है वो पहले कई देशों में चल रही है। टूर ऑफ ड्यूटी के नाम से कई देशों में योजना चल रही है। लगभग लगभग देश के दस देशों में टूर ऑफ ड्यूटी के नाम से योजना चल रही है। अगर योजना की बात करें तो इस योजना के तहत भारत सरकार चार साल तक के लिए आपको अग्निवीर बनाएगी। अग्निवीर बनाएगी यानी अग्निवीर बनकर आप देश की सेवा करेंगे, जिसमें छह महीने की जो आपकी छह छह महीने की आपकी ट्रेनिंग रहेगी और ट्रेनिंग के बाद आप बिल्कुल सैनिक बन चुके होंगे और चार साल तक आपको सेवा में काम करना है। उसके बाद अगर सेवा की बात करें तो सेवा के तौर पे चार साल लेने के बाद उसमें 25 प्रतिशत जो पहला बैच होगा उसके 25 प्रतिशत जो सैनिक हैं, जो अग्निवीर हैं, उनको स्थायी कैडर दे दिया जाएगा, जो कि चयन के योग्य होंगे, जो बेहतर होंगे काम के हिसाब से, प्रदर्शन के हिसाब से, जिनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा होगा, उनको स्थायी कैडर दिया जाएगा। यानी अगर जो पहले साल में छियालीस हज़ार भर्ती हो रही है तो इसके मुताबिक लगभग लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार जो युवा रहेंगे उनको स्थायी कैडर मिलेगा, यानी वो लंबी समय तक सेना की सेवा करते रहेंगे, देश की सेवा करते रहेंगे। और बाकी जो पचहत्तर परसेंट बचेंगे वो चार साल बाद रिटायर्ड हो जाएंगे और रिटायरमेंट के आधार पर उनको जो पैसा उनकी तनख्वाह से कटेगा उसके बाद आधा पैसा सरकार देगी और लगभग लगभग ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपये उनको मिलेगा रिटायरमेंट के समय, यानी चार साल बाद।
इसके अलावा तनख्वाह उनको अलग मिलेगी। पहले साल की बात करें तो पहले साल उनको लगभग लगभग तीस हज़ार मिलेगा, जिसमें नौ हज़ार उनको रुपये उनका काटा जाएगा, इक्कीस हज़ार उनको हाथ में आएंगे। इसके बाद फिर आपको तीस हज़ार लगभग लगभग आपका तैंतीस हज़ार रुपये मिलेगा, तैंतीस हज़ार में आपके दस हज़ार पाँच सौ काटे जाएंगे। उसके बाद छत्तीस हज़ार पाँच सौ मिलेगा, छत्तीस हज़ार में पैसा काटा जाएगा। और इसके बाद आखिरी में जो चौथा साल रहेगा उसमें आपको लगभग लगभग चालीस हज़ार रुपये मिलेंगे, जिसमें आपके लगभग लगभग बारह हज़ार पाँच सौ रुपये काटे जाएंगे। और ये चार साल का जो आपका जो डिडक्शन है, जो आप धनराशि काटी जाएगी, इसी धनराशि में सरकार अपने पैसा जोड़ते हुए चार साल बाद जब आपको रिटायरमेंट देंगी, चार साल बाद इस सेवा से, उसके बाद आपको लगभग लगभग ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपये आपको दिए जाएंगे। अब मैं बात करता हूं कि जो ये अग्निपथ योजना है इसकी शुरुआत कैसी है। शुरुआत तो यहाँ पर की गई है और जानकारी दी गई है कि साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक के युवा इसमें भर्ती हो सकेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर जो योजना है वो भी पूरे अलग है। अगर हम बात करें इस योजना का प्रेजेंटेशन पहले प्रधानमंत्री दे चुके हैं और इस योजना की अगर हम बात करें तो ऐसी योजना पहले भी कई देशों में लगातार चल रही है। अब अगर हम बात करें कैसे चल रही है तो आपको बता दूं कि टूर ऑफ ड्यूटी के नाम से ये योजना कई देशों में लागू है। दुनिया के कई देश ऐसे हैं जहां पर मिलिट्री के लिए एक तय वक्त पर काम करना पड़ता है। अभी हम जानेंगे टूर ऑफ ड्यूटी क्या होती है और कौन-कौन से देशों में ये लागू है। तो मैं आपको बता दूं, टूर ऑफ ड्यूटी की शुरुआत सेकंड वर्ल्ड वार यानी द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुई थी, जब ब्रिटेन में पायलट की कमी हो गई थी और ब्रिटिश सरकार ने युवाओं को निश्चित अवधि के लिए वायुसेना में भर्ती करना शुरू किया था। उस वक्त ये नौकरी के लिए शर्त रखी गई थी कि हर पायलट को दो साल में कम से कम दो सौ घंटे विमान उड़ाना होगा। ये व्यवस्था रही, ब्रिटेन की बात करते हैं। उसके बाद अगर हम इस योजना की टूर ऑफ ड्यूटी की बात करें, जो कि हमारे यहाँ की अग्निपथ योजना के जैसे ही है, इसमें लगभग लगभग तीस से अधिक देशों में टूर ऑफ ड्यूटी का नियम किसी न किसी रूप में लागू है। दस देश ऐसे हैं जहां पर पुरुष और स्त्री को दोनों को अनिवार्य रूप से सेना में सेवा देनी पड़ती है। इनमें चीन, Israel, Ukraine, Norway, Sweden, Morocco, उत्तर कोरिया, केप वर्डे, इरिट्रिया जैसे देश शामिल हैं। अगर हम बात करें इजराइल की, तो यहाँ पर दोनों ही मिलिट्री सर्विस के लिए अनिवार्य है, चाहे पुरुष हो महिला हो। पुरुष इजरायली रक्षा बल में तीन साल के लिए और महिला को करीब करीब दो साल के लिए इजरायली रक्षा बल में सेवाएं देनी पड़ती है अनिवार्य रूप से। यह देश में रह रहे जो यह देश विदेश में रह रहे इजराइल के सभी नागरिकों पर लागू होता है। ऐसा नहीं है अगर आप विदेश में रह रहे हैं तो आपको ये सेवा नहीं देनी पड़ेगी। अगर हम ब्राजील की बात करें तो ब्राजील छोटा देश है, पर उसके बावजूद वहां पर अठारह साल से अधिक उम्र की कोई भी युवक रहेगा, स्त्री रहेगी, उसके लिए एक साल आपको सेना में देना अनिवार्य है। अगर हम रूस की बात करें तो थोड़ा अलग है, पर यहाँ पर रूस में अठारह से सत्ताईस साल तक के युवाओं को अनिवार्य सैन्य सेवा करनी पड़ती है और यहाँ पर पहले दो साल देने पड़ते थे अनिवार्य सैन्य सेवा के रूप में, पर अब बारह महीने दिए जा रहे हैं, यानी एक साल आप दे सकते हैं। और उसके बाद आप जब निकलेंगे तो आपको वरीयता मिलेगी तमाम नौकरियों में, तमाम व्यवस्थाओं में।
बरमुडा की बात करें वहां भी व्यवस्था है। और अगर दक्षिण कोरिया की बात करें जो कि माना जाता है बड़ा, वहां की सेना बड़ी सख्त है, तो वहां पर भी पुरुषों को सेना में इक्कीस महीने, नौसेना में तेईस महीने, वायुसेना में चौबीस महीने की सर्विस देनी पड़ती है। और यहाँ तक कि पुरुषों को करीब ग्यारह साल और महिलाओं को करीब सात साल की सेवा दक्षिण कोरिया में देनी पड़ती है। सीरिया में भी सभी पुरुषों के लिए सैन्य सेवा अनिवार्य है और वहां पर भी लगभग लगभग अठारह महीने की आपको टूर ऑफ ड्यूटी के तहत सेवा देनी पड़ती है। स्विट्जरलैंड की बात करें तो वहां भी सैन्य सेवा लागू है और कहा जाता है कि यहाँ पर सेवारत पुरुषों को वयस्क होते ही मिलिट्री में शामिल होना अनिवार्य होता है। और पर महिलाओं के लिए यहाँ पर थोड़ा सा व्यवस्था ठीक है कि अगर चाहे तो सेना में शामिल हो सकती है, जरूरी नहीं है। सिंगापुर में भी सेना, सैन्य सेवा अनिवार्य है और हर पुरुष को अठारह साल की उम्र होते ही सिंगापुर आर्म्ड फोर्स में शामिल होना पड़ता है, ये भी व्यवस्था है। चीन में अगर बात करें तो यहाँ पर जो अनिवार्य सैन्य सेवा है वो उन्नीस सौ उनचास के बाद लागू है, लागू नहीं की गई है, क्योंकि आर्मी को लगता है कि लोग स्वेच्छा से आते ही नहीं है। पर यहाँ पर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि चीन तकनीकी तौर पर नागरिकों को मिलिट्री सर्विस की व्यवस्था देता है, पर यहाँ पर उन्नीस सौ उनचास के बाद सेवा अनिवार्य नहीं की गई थी। पर चीन में हम देखते हैं कि लोग लगातार सैन्य सेवा में भर्ती होने आते हैं और चीन की जो क्षमता है, जो बीस लाख से ऊपर सैनिक उनके हैं, ये बताती है कि उनके पास जो युवा का दल है, युवा जो शक्ति है, वो बहुत ज़्यादा है। साथ ही साथ तुर्की और नॉर्वे जैसे देशों में भी ये सेवाएं टूर ऑफ ड्यूटी के नाम से लागू हैं। अगर मैं बात करता हूं कि अब अग्निपथ योजना की, तो ये टूर ऑफ ड्यूटी जो लगभग लगभग मैं आपको बताया विश्व के लगभग लगभग तीस देशों में ये लागू है और विश्व के तीस देशों में लागू होने के साथ साथ मैंने कई देशों की व्यवस्था आपको बताई, जब चीन भी बताई, इजराइल भी बताई, मोरक्को भी बताई, नॉर्वे भी बताई, दक्षिण कोरिया भी बताई। सब देशों में अलग अलग, कहीं पर अठारह महीने के आपको ड्यूटी अनिवार्य है, कहीं पर दो साल की ड्यूटी अनिवार्य है। और मैंने आपको तब बताया दक्षिण कोरिया में पुरुष के लिए ग्यारह साल और, और महिला के लिए सात साल। तो यहाँ पर हर तबके के लिए व्यवस्था बनाई गई है कि महिला के लिए अलग है, सात साल के लिए है और पुरुष के लिए ग्यारह साल के लिए। ये हम बात कर रहे हैं दक्षिण कोरिया की। इजराइल में मैंने आपको बताया कि बारह महीने अठारह महीने की यहाँ पर व्यवस्था बताई गई है। तो जो ये टूर ऑफ ड्यूटी की जो व्यवस्था थी, उसी टूर ऑफ ड्यूटी की व्यवस्था के चलते ही अब माना जा रहा है कि जो अग्निपथ है उसके लमसम लमसम बराबर ही है, उसी को समझते हुए उसी के जैसे हम योजना मान सकते हैं। हालांकि योजना उससे प्रभावित नहीं है, पर चूंकि अल्पकालिक व्यवस्था के लिए सेना में युवाओं को बुलाया जा रहा है, यहाँ पर ये चीज़ें अनिवार्य नहीं की गई हैं, जबकि और देशों में ये चीज़ अनिवार्य है। ये थोड़ा सा अंतर यहाँ पर है, मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर अनिवार्य नहीं है। यहाँ पर अभी फिलहाल अगर आप चाहें तो आप जा सकते हैं। साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक के युवा अग्निवीर बन सकते हैं अग्निपथ योजना के तहत, जिसमें लाभ भी है।
आपको वेतन भी मिलेगा, साथ ही साथ जब आप चार साल बाद रिटायर्ड होंगे तो आपको यहाँ पर पैकेज भी मिलेगा। और पैकेज के साथ साथ यहाँ पर आपको वरीयता भी मिलेगी और आप अपने रिज्यूमे में, अपने बायोडाटा में अग्निवीर लिखेंगे। यानी आपको जो तमाम प्रादेशिक बल है, तमाम पुलिस की जो विंग है और तमाम जो सरकारी विभाग है, वहाँ पर आपको वरीयता मिलेगी अग्निवीर होने के नाते। यानी कि जो छियालीस हजार की पहली भर्ती रहेगी, इसमें लगभग लगभग साढ़े ग्यारह हजार जो युवा रहेंगे उनको पच्चीस परसेंट जो उन्होंने कहा है कि उनको स्थायी कमीशन दिया जाएगा, स्थायी स्थायी कैडर दिया जाएगा, तो वो लंबी नौकरी करेंगे अगर उनकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है। ये एक मानक बनाया गया है, यानी कि चार साल की ड्यूटी के बाद देश को 25 परसेंट वो लोग मिलेंगे जो चार साल की मेहनत करने के बाद, एक प्रकार से तपने के बाद सरकार को मिलेंगे। यानी इक्कीस साल में, इक्कीस साल बाद अगर कोई सत्रह साल में भर्ती होता है, साढ़े सत्रह साल में, तो लगभग लगभग बाईस साल के बाद वो सेना में स्थायी कैडर पर जाएगा और तब तक वो एक सैनिक ट्रेनिंग, सैन्य व्यवस्थाएं, सैन्य संस्कृति को समझने वाला होगा। अगले जो दूसरा साल रहेगा उसमें हम पचास हजार भर्ती का लक्ष्य, लक्ष्य रखा गया है यहाँ पर, वो व्यवस्था रहेगी। पर और जो चीजें अब आ रही धीरे धीरे, विरोध हो रहा है, प्रदर्शन हो रहा है, आगजनी हो रही है, तो मेरा मानना है कि व्यवस्था क्यों रही भाई? अगर कोई योजना लाई जा रही है तो उस योजना को हमको समझना होगा, योजना क्या है, कैसी है, कैसे काम करते हैं। और कहीं ना कहीं यहाँ पर व्यापक प्रचार नहीं हो पाया, क्योंकि अगर हम कोई भी योजना देश में लाते हैं उसका अगर व्यापक प्रचार प्रसार नहीं होता है तो चीजें समझ में नहीं आती, क्योंकि यहाँ पर चीजें भ्रमित करनी बहुत जरूर आसान है। यानी कोई भी स्थिति आती है, कोई भी बात आती है, और अगर उस, उसको आपने व्यापक प्रचार प्रसार नहीं किया तो उसको यहाँ के जो लोग हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो लोगों को भटकाते हैं और भटकाने के चलते वो उस चीज की केवल जो नकारात्मक व्यवस्था है उसको समझाएंगे, कहेंगे इसमें पैसा कम है, कहेंगे चार साल बाद कहाँ जाएगा, कहेंगे इस पैकेज से क्या होगा, कहेंगे अगर वो सही हो गया तो क्या मिलेगा, और कहेंगे यानी एक छः महीने कैसे ट्रेनिंग ले पाएगा, लंबी ट्रेनिंग होती है। पर ये मान के चलिए जो सैन्य ट्रेनिंग चाहे छः महीने की हो, चाहे चार साल की हो, चाहे दो साल की हो, ट्रेनिंग ट्रेनिंग होती है और छः महीने की ट्रेनिंग कमतर नहीं होती है। कई ऐसे विभाग हैं जहां पर तीन महीने, छः महीने, आठ महीने की ट्रेनिंग होती है। कल्चर समझने में अंतर समय लग सकता है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप कुछ बेहतर करने जा रहे हैं तो उसका प्रचार बहुत जरूरी है। मैंने आपको कहा कि यहाँ पर केवल और केवल प्रचार नहीं हुआ, प्रसार नहीं हुआ, हम बता ही नहीं पाए कि क्या किस तरह से युवाओं के लिए बेहतर है, किस तरह इसको युवा दे सकते हैं और इसको विकल्प रूप में आप सेना के लिए रख सकते हैं। भाई एक इसका एक प्रयास ये भी हो सकता है कि जो व्यवस्था इस समय हम सेना में करते हैं कि आप पंद्रह साल के बाद बीआरएस ले सकते हैं और छोड़ सकते हैं अपनी सैन्य नौकरी को, तो वो व्यवस्था आप यहाँ पर भी दिखा सकते थे कि आप चाहें तो चार साल के लिए सेना में आ सकते हैं और आप चाहें चार साल के बाद छोड़ सकते हैं। उसके बाद अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रही, ये चयन देखेगा, चयन के बाद अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है तो आपको स्थायी कैडर दिया, नहीं तो आप फिर रिटायरमेंट ले लीजिए, ये पैकेज आपको दिया जाएगा और आपको वरीयता मिलेगी और सारी सुविधाएं आपको जो एक सैनिक के रूप में मिलती है वो हमेशा मिलती रहेंगी। तो यहाँ पर व्यापक प्रचार प्रसार नहीं हुआ और व्यापक प्रचार प्रसार के चलते ही प्रदर्शन हुए। प्रदर्शन इतने बड़े स्तर पर हुए कि बिहार के गया से, सहरसा से, बक्सर से बड़ी बड़ी खबरें आई कि वहां पर ट्रेन, पैसेंजर ट्रेन में आग लगा दी गई, आगजनी की गई, टायर जलाए गए, रेल ट्रैक रोके गए और सरकारी व्यवस्थाओं को नुकसान पहुंचाने का प्रयास किया गया। ये छात्र कौन है? छात्र वही तो है जो भर्ती के लिए जाते हैं। तो पहले स्कीम तो समझना जरूरी है, स्कीम समझना जरूरी है। और अगर स्कीम विकल्प के रूप में रखी, यहाँ पर ये स्कीम अनिवार्य नहीं की गई है, यहाँ पर योजना अनिवार्य नहीं है कि आपको यहाँ पर आना है, जबकि अन्य देशों में टूर ऑफ ड्यूटी के तहत तमाम तरह की योजनाएं चल रही हैं, उसी की जैसे जहां पर आपको अनिवार्य रूप से सेना में सेवा देनी है, चाहे बारह महीने के लिए, चाहे अठारह महीने के लिए, चाहे ग्यारह साल के लिए, चाहे दो साल के लिए और चाहे छः महीने के लिए। ये अन्य देशों में लागू मैंने आपको अभी अभी बताया है। और साथ ही साथ इस योजना के तहत जो अंग्रेजों के ज़माने की जो एक भर्ती प्रक्रिया चल रही थी वो भी खत्म हो जाएगी। रेजिमेंट सिस्टम चलता था, जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, वो व्यवस्था खत्म हो जाएगी। खत्म ये हो जाएगी कि आप किसी भी रेजिमेंट में अपनी भर्ती करा सकते हैं, किसी आप जिस भी रेजिमेंट में जाना चाहें आप उस रेजिमेंट में जा सकते हैं। इसके लिए आपको किसी जाति, धर्म और क्षेत्र से नहीं होना पड़ेगा। कहीं मराठा रेजिमेंट की बात होती थी, कहीं राज, राजपूताना रेजिमेंट की बात होती थी, कभी गोरखा रेजिमेंट की बात होती थी, उस रेजिमेंट में वही लोग शामिल किए जाते थे। पर अब यहाँ पर अंग्रेजों के समय की रक्षा भर्ती प्रक्रिया चेंज हो जाएगी और यहाँ पर आप किसी भी रेजिमेंट में जा सकेंगे, जिस रेजिमेंट में आप काम करना चाहें उस रेजिमेंट में आप काम कर सकेंगे। तो ये लाभ तो यहाँ पर भी है, आपको वेतन भी मिलेगा, रिटायरमेंट पैकेज भी आपको मिलने जा रहा है, इसके साथ साथ आपको वरीयता भी मिलेगी, भारांक भी मिलेंगे और साथ ही साथ 25% जो है आपको लोग स्थायी कैडर में जाएंगे भी। यानी लगभग लगभग अगर हम बात करें तो लोगों की नौकरी होती जाएगी चार साल के बाद से, जो लोग होंगे लगभग लगभग बारह हज़ार, फिर अगले साल पंद्रह हज़ार, साठ हज़ार, यहाँ पर समय, यहाँ पर जो युवाओं की संख्या वो बढ़ती जाएगी और जिस तरह से युवाओं की आबादी हमारे देश में बढ़ रही है। मैंने आपको बताया कि 2030 की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2030 तक हिंदुस्तान में युवाओं की आबादी 60 प्रतिशत से ऊपर होगी और ये आंकड़ा पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा है, यानी हमारे देश में सबसे ज़्यादा युवाओं की प्रतिशत आबादी रहेगी और युवाओं पर ही देश का विकास निर्भर करता है। जिस देश में विकास की धरोहर युवा है, अभी भी युवा बहुत अच्छी स्थिति में है, अभी भी युवाओं की आबादी ज़्यादा है अन्य देशों के मुताबिक, तो निश्चित रूप से यहाँ पर लाभ मिलेगा और साथ ही साथ हमारी सैन्य क्षमता भी मजबूत होगी। अगर हम अभी बात करें तो सैन्य क्षमता के मुताबिक हम अभी विश्व में दूसरी सबसे बड़ी सेना है, साढ़े चौदह लाख के हिसाब से। हमसे पहले केवल चीन है जिसकी बीस लाख से अधिक सैन्य सब क्षमता है, हमारे बाद अमेरिका है, उसके बाद रूस है। तो क्षमता के हिसाब से बढ़ेंगे और जब निश्चित रूप से यहाँ पर सेना बढ़ेगी, सेना में लोग बढ़ेंगे, तो हमारी सैन्य क्षमता आने वाले समय में हम विश्व की सबसे बड़ी सेना के रूप में स्थापित हो पाएंगे। वो सेना जिसमें अधिकांश युवा सैनिक होगा, जो सैनिक हैं अधिकतर युवा होंगे। अभी हम अगर अग्निवीर की बात करें, अग्नि परियोजना की बात करें, तो इसमें भर्ती के हिसाब से अगर देखा जाए तो केवल तीन प्रतिशत ही अग्निवीर सैनिक देश की आर्मी में शामिल होंगे, तीन प्रतिशत, क्योंकि जो हमारी सेना है साढ़े चौदह लाख उसके हिसाब से। तो यहाँ पर जो योजना है उसका व्यापक प्रचार प्रसार भी करना चाहिए। कई लोगों का ये कहना था कि जो योजना है इसमें जो पैकेज रखा गया है, जो पैसा रखा गया है, वो एक फोर्थ क्लास श्रेणी के हिसाब से रखा गया है। निश्चित रूप से ये बात सोचने में विचार करने योग्य है, क्योंकि जो हम पैसा दे रहे हैं वो फोर्थ क्लास के हिसाब से ही है। भाई तीस हज़ार, छत्तीस हज़ार, हाँ, उसके बाद तीस हज़ार, उसके बाद तैंतीस हज़ार, उसके बाद छत्तीस हज़ार पाँच सौ, उसके बाद चालीस हज़ार। तो यहाँ पर थोड़ा सा जो मानदेय है उस पर विचार करना होगा। इसके बाद अगर हम रूस की बात करें तो रूस में जो टूर ऑफ ड्यूटी की व्यवस्था लागू, इसमें आप सत्रह से सत्ताईस साल तक उन्होंने व्यवस्था रखी है, अठारह से सत्ताईस साल तक, या लगभग नौ साल। यहाँ पर हमने केवल साढ़े सत्रह से इक्कीस साल रखी है, जो कि एनडी के हिसाब से, एनडीए का जो कोर्स है उसके हिसाब से ये रहती है, साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस रहती है, यहाँ पर इक्कीस साल बढ़ाई गई है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर भी कुछ चेंजमेंट कर सकते हैं। हालांकि जो युवाओं की व्यवस्था है उसके हिसाब से इक्कीस साल ठीक है, पर तब भी इसको हम तेईस या चौबीस साल, पच्चीस साल तक कर सकते हैं, क्योंकि अन्य सशस्त्र बलों में यही उम्र मानी जाती है और यही मांगी जाती है। क्योंकि अगर हम सीडीएस की बात करें तो वहाँ पर भी ग्रेजुएट मांगा जाता है और ग्रेजुएट की उम्र लमसम लमसम बाईस से चौबीस साल रहती है। तो यहाँ पर आपको लाभ मिलेगा। साथ ही साथ तमाम तरह के मिथक हैं कि अगर यहाँ पर लोग शहीद हो जाते हैं तो उनको क्या मिलेगा? तो लगभग लगभग एक करोड़ का यहाँ पर आपको पैकेज भी मिलेगा, आपको दिया जाएगा, आपके परिवार को दिया जाएगा। अगर कोई शहीद होता है, खुदा ना खाए कभी ईश्वर का कभी ऐसा ना हो, पर अगर कोई अनहोनी होती है, कोई शहीद होता है तो उसको ये व्यवस्था भी दी जाएगी। तो यहाँ पर कई तरह के मिथक भी रहे और मिथक को जिस तरह से एक प्रकार से माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों तक पहुंचाया गया, तो कई भ्रांतियां फैले। भ्रांति का परिणाम ये था कि जगह जगह उपद्रव हुए और इन उपद्रव के चलते हम देख रहे हैं किस तरह से व्यवस्था खराब हो रही है। बम्पर भर्तियां हैं। हाँ, कुछ व्यापक प्रचार यहाँ पर जरूरी है। मैंने पहले भी कहा है कि कोई भी योजना आप लेके आते, सरकार से मेरा निवेदन है, कोई भी योजना लेके आते उसका व्यापक प्रचार प्रसार बहुत जरूरी है। योजना कैसी है, क्या लाभ होगा, और अगर युवाओं का कुछ फीडबैक आ रहा है तो अगर उसमें कोई बदलाव हो सकता है तो बदलाव भी बहुत जरूरी है, क्योंकि सेना के तीनों विंग में ये व्यवस्था रहेंगी, ऑफिसर रैंक के नीचे नियुक्तियां रहेंगी और वेतन मिलेगा, यहाँ पैकेज मिलेगा, सारी व्यवस्थाएं रहेंगी, जो सुविधाएं हैं मिलिट्री मैन की सारी सुविधाएं मिलेंगी। इसके अलावा वो अग्निवीर कहलाएंगे, अपने रिज्यूमे में भी लिखेंगे और साथ ही साथ उनको तमाम नौकरियों में वरीयता भी मिलेगी। और अगर वो चार साल बाद कोई रोजगार करना चाहते हैं, निश्चित रूप से उनको उस रोजगार के लिए भी अनुदान दिया जाएगा एक अग्निवीर के रूप में। तो यहाँ पर रक्षा मंत्रालय की पेशकश तो बहुत अच्छी है, पर इस पेशकश को आपको लोगों तक बताना भी है, पर कुछ यहाँ पर चेंज भी चाहिए, चाहे वेतन की बात करें, चाहे अन्य व्यवस्थाओं की बात करें, चाहे प्रचार प्रसार की बात करें, क्योंकि हमारे देश में योजना तो लागू होती है पर उसका प्रचार प्रसार कैसा हो रहा है, उसकी योजनाओं के लाभ क्या है, नकारात्मक नकारात्मक जो होती है वो चीज़ें पहले फैला दी जाती है और इसी नकारात्मक चीज़ों के कारण उपद्रव होता है और परेशानी होती है। अभी हाल में ही आपने देखा है सी एन आर सी के लेके पूरे देश में उपद्रव हुआ और कई लोगों से जानकारी ली गई तो उनको पता नहीं था सी एन आर सी है क्या। लोगों का कहना था कि सी एन आर सी के माध्यम से हमको देश से बाहर निकालने का प्रयास किया जा रहा है, जबकि ऐसा है ही नहीं। तो यहाँ पर भ्रांतियां फैलती हैं और जो लोग भ्रांतियां फैलाना चाहते हैं वो अपने मंसूबे में सफल हो जाते हैं। सफल इसलिए हो जाते हैं क्योंकि सरकारें कोई भी योजना लाने के पहले, कोई भी व्यवस्था बताने के पहले व्यापक प्रचार प्रसार नहीं करती हैं। आप योजना बताइए, उसको विकल्प के रूप में बताइए किस तरह आपके लिए बेहतर है। अगर युवाओं को अच्छा लगेगा तो निश्चित रूप से वो इस योजना में शामिल होंगे और अगर उनको बेहतर लगेगा तो निश्चित रूप से योजना का लाभ भी लेंगे। तो आपको प्रचार प्रसार करना है और अगर कुछ इस योजना में कुछ संशोधन हो सकते हैं तो हमको संशोधन भी करने के हम संशोधन क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पर संशोधन की जरूरत है तो वो वहाँ पे करना चाहिए और साथ ही साथ व्यापक प्रचार प्रसार होना चाहिए। हम अपनी तमाम चीज़ों का व्यापक प्रचार प्रसार अखबारों के माध्यम से, मैगजीन के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से करते हैं। मेरा मानना है इसको भी एक एक व्यापक संदेश के माध्यम से लोगों तक पहुंचाना चाहिए कि ऐसी व्यवस्था हम लेके आ रहे हैं। जनसेना में भर्ती की जानकारी मिलती है, थल सेना में भर्ती की जानकारी मिलती है, वायुसेना में भर्ती के लिए पूरा पूरा विज्ञापन आता है, अर्हता आती है, मान्यता दिखाई जाती है। ऐसे ही इस व्यवस्था के लिए भी यहाँ पर एक व्यापक तौर पर प्रचार प्रसार होना जरूरी है, जिससे लोग जाने कि वास्तव में चीजें क्या है, अग्निपथ क्या है। क्योंकि अग्निपथ में जो चलने वाला अग्निवीर होगा उसको लाभ क्या मिलेंगे, वो देश के लिए कैसे सेवा कर सकेगा। और कई तरह के मिथक जो बताए गए थे कि जब वो चार साल बाद निकलेगा तो वो देश के लिए खतरनाक होगा। तो जो देश जो देश सेवा में जाता है, जो चार साल के मिलिट्री के अनुशासन में रह के आता है और जिसको देश सेवा के जज्बा पैदा किया जाता है, वो कभी देश के लिए नुकसानदेह साबित नहीं होता है, वो कभी समाज के लिए नुकसानदेह साबित नहीं होता है। क्योंकि हमारी सैन्य व्यवस्था में वो अनुशासन, वो जीवन शैली है, वो योजना है, वो व्यवस्थाएँ हैं और वो चाल चलन है, जिसके चलते आपको अनुशासन में रहना अनिवार्य होता है और उसी अनुशासन के चलते आपकी जीवन शैली भी चार साल बाद बिल्कुल एक सैन्य युवक के रूप में, सैनिक के रूप में रहेगी, जिसका आने वाले समय में आपको लाभ भी मिलेगा। क्योंकि अनुशासन ही आपकी सफलता की कुंजी होती है। और अगर सैनिक के रूप में आपको अनुशासन के जद में काम करने का मौका मिल रहा है, खुद को अनुशासित करने का मौका मिल रहा है, कुछ पैसा कमाने का मौका मिल रहा है, बेरोजगारी से हट के अपनी जिंदगी को कुछ साल देश सेवा में देने के लिए मौका मिल रहा है, तो निश्चित रूप से ऐसी सेवा में जाना चाहिए। और सरकार से भी अनुरोध है कि जो भी योजना लेके आए उसका व्यापक प्रचार प्रसार करें, अगर हो सके तो संशोधन भी करें, क्योंकि संशोधन के माध्यम से अगर हम कुछ बेहतर करेंगे तो निश्चित रूप से उस योजना से देश को लाभ भी होगा और बवाल, आगजनी, उपद्रव जैसी घमाई घटनाएँ हमारे देश में नहीं होंगी। क्योंकि वसुधैव कुटुंबकम की भावना के साथ हम आगे बढ़ते हैं। देश की युवा ही हमारे देश के विकास के आधार है और युवाओं के लिए काम करना, युवाओं के लिए योजना बनाना, युवाओं को उन्नति के पथ पर अग्रसर करना हमारा नैतिक कर्तव्य भी है। और हमारा संविधान भी यही बोलता है कि देश के युवाओं के ऊपर हमारा भविष्य निर्भर है और इस युवाओं को लेकर आगे बढ़ना है, तभी हम विश्वगुरु बनने का सपना देख सकते हैं। अगर भारत को विश्वगुरु बनना है तो इस तरह की योजनाओं के साथ साथ उनके व्यापक प्रचार करिए, कुछ संशोधन करिए, चाहे वो मानने की बात हो, चाहे समय की बात हो, और चाहे कमीशन में कितने लोगों को स्थायी कैडर मिलेगा, कितने लोगों को स्थायी कमीशन मिलेगा, इसकी बात हो। क्योंकि जब हम अच्छा करते हैं तो अच्छा दिखाना भी जरूरी है, नहीं तो जो नकारात्मक बुद्धि वाले लोग हैं वो आपकी तमाम योजनाओं पर पलीता लगाते नजर आएंगे और अच्छी योजनाओं को भी खराब साबित करने में लगे रहेंगे। तो अग्निपथ में अग्निवीर क्या होगा, कैसे बनेंगे और युवाओं का रुझान कैसा होगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। पर एक चीज बात तो साफ है कि जिस व्यवस्था के तहत हम चल रहे हैं उस व्यवस्था के तहत युवाओं को रोजगार देना बहुत आवश्यक है और आने वाले समय में तमाम ऐसी योजनाएं भी और शुरू होंगी। और साथ ही साथ मेरा मानना यह है, आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए आपको इस तरह की योजनाओं के साथ साथ कुछ बेरोजगारी संबंधित, स्वरोजगार संबंधित योजनाओं को भी लाना होगा, जहां पर आपको युवाओं के लिए, युवाओं को बताना होगा कि आपके लिए भी आपको स्वरोजगार जो व्यवस्था है उसको समाहित करना होगा और आपको भी स्वरोजगार लगाना होगा अनिवार्य रूप से, जिससे आप तो स्वावलंबी बने ही, स्वाभिमान पूर्वक जीवन जिए और कई लोगों को रोजगार दें। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार। Thank you.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।